Hey guys welcome to apni coding. मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों जावा के इस क्वेश्चन सीरीज में ये हमारा क्वेश्चन नंबर 16 है, जिसमें जो है हम एक pattern के क्वेश्चन को देखने जा रहे हैं, जो कि मेरा है मिरर इमेज नंबर pattern. अभी तक हमने बहुत सारे जो है pattern के क्वेश्चन को सॉल्व करा है इस क्वेश्चन सीरीज में, लेकिन ये जो क्वेश्चन है उन सारे pattern से थोड़ा सा अलग होने वाला है। सो ये क्वेश्चन क्या है, ये pattern को हम कैसे डील करेंगे, इनका अप्रोच क्या होने वाला है और साथ ही इनका कोड हम जो है कैसे लिखेंगे अपने जावा कंपाइलर पे, वो सारा कुछ जो है आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। सो वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो ये जो मेरा pattern है वो मिरर इमेज नंबर pattern है। तो क्या है ये pattern वो एक बार हम डिस्कस करते हैं। आफ्टर दैट जो है हम अपने अप्रोच की तरफ बढ़ेंगे। तो यूजर से आपको जो है एन का वैल्यू लेना है, that means number of row लेना है। अगर फोर यूजर दे वैल्यू तो आपको कुछ इस तरीके का pattern प्रिंट कराना है, अगर थ्री दे तो आपको कुछ इस तरीके का जो है pattern प्रिंट कराना है। तो अभी तक हमने जो भी pattern देखा था उनसे थोड़ा सा जो है ये pattern अलग होने वाला है। सो आई होप आप जो है दो से तीन और एग्जाम्पल लेके एन का वैल्यू लेके जो है आप उनका pattern का आउटपुट निकालेंगे कि एक्चुअल में उसका आउटपुट क्या होने वाला है। अगर आप कंफर्म हो जाते हैं कि एक्चुअल में हमारे अलग अलग एन के वैल्यू के लिए हमारा आउटपुट क्या होगा, तो देन जो है हम इनके अप्रोच की तरफ बढ़ेंगे। तो चलिए यहाँ पे जो है हम इनके अप्रोच की तरफ हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एन इक्वल टू फोर के लिए मुझे एक्चुअल में क्या pattern प्रिंट कराना है उस pattern को मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। सो, मेरा एन इक्वल टू फोर के लिए कुछ इस तरीके का जो है यहाँ पे हमारा pattern होने वाला है। तो हमने अभी तक जो भी pattern का क्वेश्चन करा है उसमें हमने क्या करा है, अपने तीन क्वेश्चन का आंसर ढूंढा और उसके अकॉर्डिंग जो है हम अपना वाइल लूप लगाते हैं और अपने pattern को प्रिंट कराते हैं। तो इन तीनों क्वेश्चन का आंसर जो है इस pattern के क्वेश्चन में भी ढूंढेंगे और उसके अकॉर्डिंग जो है हम अपने वाइल लूप को यहाँ पे चलाने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन मेरा क्या है, how many row to print, मुझे एक्चुअल में कितने रो प्रिंट कराने हैं। तो इसका आंसर आई थिंक आपको पहले से भी पता होगा क्योंकि आपने बहुत सारा pattern का क्वेश्चन कर रखा है अभी तक। तो इसमें एक्चुअल में आई थिंक मुझे एन रो प्रिंट कराने, कैसे पता चला, वन टू थ्री और फोर। एन इक्वल टू फोर के लिए एक्चुअल में हम फोर रो प्रिंट करा रहे हैं, फाइव के लिए हम फाइव रो प्रिंट कराएंगे। तो एक्चुअल में मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे जो है कितने रो प्रिंट कराने हैं, एन रो प्रिंट कराने हैं। पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया, मैं एन रो आसानी से प्रिंट करा लूंगा। आई को वन से सेट करूंगा अगर आई मेरा रो है, और उसके अंदर वाइल लूप के अंदर मैं एक कंडीशन लगा दूंगा I less than equal to N, और आई को जो है आई प्लस वन से इंक्रीमेंट करूंगा तो मुझे एन टाइम्स जो है ये रो प्रिंट करके दे देगा। तो हमारा पहला क्वेश्चन का और पहले क्वेश्चन का हमने जो है कोड लिख लिया। आई होप आपको इतना अभी तक क्लियर होगा। अब हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है, how many column in ith row. Actual में हमें ये बताना है कि आईथ रो के लिए हमें कितने कॉलम प्रिंट कराने हैं। तो चलिए इनका आंसर जो है हम अपने इस pattern के क्वेश्चन में ढूंढते हैं कि आईथ रो के लिए हमें कितने कॉलम प्रिंट कराने हैं। मैं क्या करता हूँ, रो हमारा जो सेकेंड रो है इसके अंदर हम बात कर लेते हैं कि हमें एक्चुअल में कितने कॉलम प्रिंट कराने हैं। अगर आप ये कहते हो कि इसमें आपको दो कॉलम ही प्रिंट कराने हैं तो ये थोड़ा सा गलत होगा। आप गलत क्यों होगा मैं आपको बताता हूँ।
अगर आप कहते हो कि दो कॉलम ही प्रिंट कराना है और आपका मान के चलो कि ये कंसोल है, कंसोल के अंदर आप प्रिंट करा रहे हो, दो कॉलम अगर आप प्रिंट कराओगे तो आपको क्या यहाँ पे मिलेगा, वन और देन जो है टू मिलेगा। ऐसा आपको प्रिंट नहीं कराना अपने कंसोल में। आपकी कंसोल में क्या प्रिंट कराना है, सबसे पहले तो आई थिंक दो स्पेस प्रिंट कराना है, उसके बाद आपको जो है वन और टू प्रिंट कराना है। तो मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि यहाँ पे सेकेंड रो के लिए मुझे दो कॉलम प्रिंट कराने, नहीं, ये मेरा गलत होगा। तो मेरे को सेकेंड रो के लिए कितने कॉलम प्रिंट कराने, आई थिंक चार कॉलम प्रिंट कराने। अब ये जो चार कॉलम हम प्रिंट करा रहे हैं इसमें क्या है, कुछ तो स्पेस है और कुछ तो हमें नंबर या जो हमारा अल्फ़ाबेट होगा अलग pattern के लिए, तो वहां पे हम अल्फ़ाबेट की बात करेंगे। फिलहाल मेरे पास नंबर है, तो ये चार जो मेरा कॉलम है इसमें मैं तो कुछ स्पेस प्रिंट करा रहा हूँ और कुछ जो है यहाँ पे हम नंबर प्रिंट करा रहे हैं। तो मैं एक बार इसको जो है यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इस pattern को हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे को एक स्पेस प्रिंट कराना है, यहाँ पे आई थिंक मेरे को दो स्पेस प्रिंट कराना है और यहाँ पे आई थिंक मेरे को तीन स्पेस जो है प्रिंट कराना है। तो मेरा pattern कुछ इस तरीके से जो है दिखेगा। तो ये pattern होने वाला है जिसमें जो है हम कुछ pattern को आ, कुछ स्पेस को प्रिंट करा रहे हैं कॉलम में और कुछ जो है हम अपने नंबर को प्रिंट करा रहे हैं। तो किसी भी रो के लिए हम यहाँ पे क्या चीज प्रिंट करा रहे हैं, तो आई थिंक मैं किसी भी रो के लिए दो चीज प्रिंट करा रहा हूँ। कुछ तो मुझे स्पेस प्रिंट कराना है, जैसे यहाँ पे मैं दो स्पेस प्रिंट करा रहा हूँ और साथ में मुझे कुछ जो है नंबर प्रिंट कराना है, यहाँ पे मैं टू नंबर भी प्रिंट करा रहा हूँ। तो डैट मीन्स मैं जो वाइल लूप अभी लिखा हूँ आई के लिए, रो के लिए, उसके अंदर मेरे को दो और वाइल लूप लगाना पड़ेगा। पहला वाइल लूप जो कि मुझे स्पेस प्रिंट करके दे दे और दूसरा वाइल लूप जो कि मुझे नंबर जो कि मेरे को प्रिंट कराना है एक्चुअल में, वो हमें जो है प्रिंट करके दे दे। तो मेरा कोड का जो स्ट्रक्चर है वो क्या होने वाला है, तो सबसे पहले मैं आई को अगर वन से सेट करता हूं तो एक वाइल लूप मेरा यहाँ पे चलेगा I less than equal to N, ये मेरे को रो प्रिंट करके देगा ये वाइल लूप। अब इस किसी भी एक पर्टिकुलर रो के अंदर हमें क्या प्रिंट कराना है, तो मुझे स्पेस प्रिंट कराना है फर्स्ट ऑफ ऑल। तो मैं यहाँ पे स्पेस को डिफाइन कर लूंगा वन से और इस स्पेस को मैं कहाँ तक चलाऊंगा वो हम देखते हैं। तो एक मेरा स्पेस के लिए वाइल लूप होगा, तो इसके अंदर मैं एक और वाइल लूप चलाऊंगा जो कि मेरे को स्पेस प्रिंट करके देगा। स्पेस प्रिंट होने के बाद किसी भी रो के लिए आपको क्या प्रिंट कराना है, नंबर प्रिंट कराना है। तो एक और मेरा जे जो है एक्चुअल में मैं मान के चलता हूँ कि जे मेरा वो कॉलम है जिसमें हम अपना नंबर प्रिंट कराएंगे। तो जे को मैं मान के चलता हूं कि मेरा वो कॉलम है जिसमें हम अपना नंबर प्रिंट कराएंगे। तो एक कॉलम सॉरी एक वाइल लूप मेरा और लगेगा जो कि मेरे को वो रिक्वायर्ड आउटपुट देगा जो कि मेरे को प्रिंट कराना है। तो यहाँ पे एक्चुअल में हम कितने लूप यूज कर रहे हैं, थ्री लूप हम यूज कर रहे हैं। पहला लूप जो होगा मेरा आउटर मोस्ट लूप, वो मेरे को क्या करेगा, नंबर ऑफ रो प्रिंट करके देगा। अब किसी भी एक पर्टिकुलर रो के लिए उसमें हम जो है दो चीजें प्रिंट कर रहे हैं, कुछ तो स्पेस प्रिंट कर रहे हैं और कुछ जो है हम नंबर प्रिंट कर रहे हैं। तो आई होप आपको यहाँ तक का कंसेप्ट क्लियर होगा कि एक्चुअल में हम कहना क्या चाह रहे हैं, करना हमें क्या है। अब समझते हैं कि हमें स्पेस कितने प्रिंट कराने, दैट मीन्स हम जो वाइल लूप यहाँ पे लगाए हैं दूसरा, उसके अंदर में हमें कितने स्पेस प्रिंट कराने, और उसके बाद हम देखेंगे जो हमारा कॉलम है जो एक्चुअल में हमें प्रिंट कराने वन टू थ्री फोर, तो इसको हम कैसे इनिशियलाइज करेंगे, उसमें हमें क्या प्रिंट कराना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं कि हमें स्पे, स्पेस कितने प्रिंट कराने हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट रो के लिए अगर मैं बात करूँ तो एक्चुअल में फर्स्ट रो के लिए मुझे कितने स्पेस प्रिंट कराने, तो मेरे को थ्री स्पेस प्रिंट कराने। सेकेंड रो के लिए मैं बात करूँ तो मेरे को कितने स्पेस प्रिंट कराने हैं, two row sorry two space print कराने। थर्ड रो के लिए हम बात करें कि हमें कितने स्पेस प्रिंट कराने, वन रो प्रिंट कराने। और फोर्थ रो के लिए मैं बात करूँ तो मेरे को जीरो स्पेस प्रिंट कराने। यहाँ पे अगर आप कुछ कनेक्शन बैठाना चाहते हो एन और आई, नंबर ऑफ रो और एन के बीच में, तो I think N minus I का जो है हमें कनेक्शन मिल रहा है। अब वो कैसे, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कि एक्चुअल में मुझे स्पेस कितने प्रिंट कराने हैं, एन माइनस आई। मैं फर्स्ट रो के लिए बात करता हूँ तो मेरा एन का वैल्यू क्या है, फोर। फर्स्ट रो में मुझे कितने स्पेस प्रिंट कराने थे, four minus one equal to three, three आया, मेरे को थ्री यहाँ पे प्रिंट कराने थे, ओके है। सेकेंड रो के लिए मैं बात करता हूँ तो एन का वैल्यू मेरे पास क्या है, फोर है और माइनस टू, तो मेरे को टू स्पेस सेकेंड रो में प्रिंट कराने थे, तो यहाँ पे ये भी ओके है कि मेरे को सेकेंड रो में जो है टू हमें स्पेस प्रिंट कराने। थर्ड रो के लिए मैं बात करूंगा तो n minus I that means four minus three that means one. Third row के लिए भी मेरे को वन स्पेस ही प्रिंट कराने, तो यहाँ भी ओके है। और आई थिंक मेरे को फोर्थ रो जो मुझे जीरो प्रिंट कराने, ये भी मेरे को ओके है। तो मैं कितने टाइम्स अपना स्पेस वाला वाइल लूप चलाऊंगा, तो आई थिंक मेरे को एन माइनस आई टाइम्स मेरे को वो वाइल लूप चलाना पड़ेगा जो हम स्पेस के लिए चला रहे हैं। तो मेरे को स्पेस प्रिंट करके दे देगा। सबसे पहला स्पेस जो है फर्स्ट रो के लिए हमें तीन स्पेस प्रिंट करके देगा, उसके बाद सेकंड रो के लिए मेरे को दो स्पेस प्रिंट के, करके देगा और थर्ड रो के लिए मुझे एक स्पेस प्रिंट करके देगा। और जो मेरा फोर्थ रो है उसमें हमें कुछ भी कोई भी स्पेस जो है प्रिंट करके नहीं देगा। तो मेरा वाइल लूप जो है स्पेस वाला, उसके अंदर हमने कंडीशन ढूंढ लिया कि एन माइनस आई टाइम्स जो है मेरे को वो लूप रन करके दे, डेट मीन्स हमें इतना टाइम्स जो है स्पेस प्रिंट कराना है। अब हमने स्पेस तो प्रिंट करा लिया, उससे आगे का मेरा क्या प्रिंट कराना है, तो आई थिंक मेरे को अब ये वाला पार्ट रह गया कि ये पार्ट अगर मैं प्रिंट करा लूँ तो मेरा जो है रिक्वायर्ड pattern यहाँ पे आ जाएगा। तो इस वाले pattern के लिए डेट मीन्स मेरे को जो अभी रिक्वायर्ड pattern चाहिए, मैं स्पेस को छोड़ दिया हूँ, जो मेरे को अब बच गया इतने के लिए मैं सोच रहा हूँ। तो जितना मैंने अभी यहाँ पे ड्रॉ कर रखा है इतना मेरे को pattern जो है प्रिंट कराना है, मेरा बस इतना ही काम रह गया। तो इसके लिए मैं एक और वाइल लूप चलाया था जिसमें मैंने जे को जो है वन से सेट करा था और उसमें हमने वाइल लूप चलाया था। अब इस वाइल लूप के मुझे वाइल लूप के लिए कंडीशन लगाना है कि ये कितने टाइम्स चले, तो आई थिंक जे जो है मेरा आई टाइम्स चले। अब वो कैसे, देखिए यहाँ पे अगर मैं फर्स्ट रो के लिए बात कर रहा हूँ, बस आप अभी मैंने जितना यहाँ पे घेरा लगा रखा है इतने के लिए आप सोचिए, स्पेस को छोड़ के अगर आप बात करते हैं तो यहाँ पे मेरे को एक ही कॉलम प्रिंट कराना है। इसमें अगर सेकेंड रो में आ रहे हैं तो मुझे दो कॉलम प्रिंट कराने हैं। थर्ड में अगर हम थर्ड रो में आ रहे हैं तो आई थिंक मुझे तीन कॉलम प्रिंट कराने और फोर्थ रो में आ रहे हैं तो हमें फोर कॉलम प्रिंट कराने। तो इस वाइल लूप के अंदर हमारा कंडीशन क्या होगा, आई Sorry J less than equal to I, मेरे को आई टाइम जो है अपने एलिमेंट को प्रिंट कराना। और प्रिंट क्या कराना है एक्चुअल में आप देखोगे तो आई थिंक मेरे को जे प्रिंट कराना है। तो आई थिंक मेरे तीनों क्वेश्चन का आंसर मिल गया कि मुझे क्या क्या करना है। तो क्या क्या हमने करा, सबसे पहले मैं एन टाइम्स जो है क्या प्रिंट कराया, अपने रो को प्रिंट कराया। किसी भी एक पर्टिकुलर रो के अंदर हमें दो चीज़ें प्रिंट करानी है। सबसे पहले तो हमें कुछ स्पेस प्रिंट कराने हैं, आफ्टर दैट स्पेस के बाद मुझे जो है कुछ नंबर प्रिंट कराने हैं। तो इस दोनों को प्रिंट कराने के लिए हम दो और वाइल लूप यूज करेंगे, जो कि मेरा इनर वाइल लूप होगा। स्पेस के लिए हमने कंडीशन डाला था कि जहां पे हम स्पेस प्रिंट कराएंगे उसके अंदर मैंने कंडीशन लगाया था कि एन माइनस आई टाइम जो है मेरा वो लूप चले स्पेस वाला, और मेरा जो जे वाला डेट मीन्स जो मेरे को कॉलम वाला प्रिंट कराना था उसके अंदर मैंने कंडीशन निकाला था कि जे जो है less than equal to I times चले तो मेरा काम बन जाएगा। और मेरे को एक्चुअल में प्रिंट क्या कराना है, तो मुझे जे जो है प्रिंट कराना है। तो आई थिंक ये तीनों क्वेश्चन का आंसर हमने लिख लिया है, तीनों क्वेश्चन का आंसर मेरे पास आ गया है। अब मेरा काम रह गया बस इसको कोड करना। तो चलिए इसको जो है हम अपने कंपाइलर की ओर बढ़ते हैं और वहां पे कोड करके देखते हैं कि इसका कोड क्या होने वाला है। तो हमने लास्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर 14 के नाम से क्लास क्रिएट करा था, ये मेरा क्वेश्चन नंबर 15 है। इस question number I think okay last class में हमने 15 क्वेश्चन था हमारा, ये क्वेश्चन नंबर 16 है। इस इनबिल्ड कराना चाहते हैं हम वाइड मैन को, इसको सेलेक्ट करके जो है हम फिनिश पे क्लिक करेंगे। सबसे पहला काम क्या है मेरा, यूजर से एंड नंबर लेना है, that means number of row लेना है। तो अगर यूजर से इनपुट लेना चाहते हो आप तो आपको स्कैनर क्लास यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा। सो यहाँ से जो है मैं फटाफट से जो है अपना स्कैनर क्लास क्रिएट करता हूँ। स्कैनर क्लास जब भी क्रिएट करते हो तो इसको जो है आपको इंपोर्ट भी कराना है। सो फटाफट से जो है यहाँ से मैं इसको इंपोर्ट कराता हूँ। इंपोर्ट कराने के बाद मुझे क्या करना है, यूजर से एन का वैल्यू लेना है, दैट मीन्स मेरे को रो का वैल्यू लेना है। तो एन जो है एस डॉट नेक्स्ट, कुछ इस तरीके से जो है हम यूजर से इनपुट लेते हैं। सबसे पहला काम क्या है, मेरे को नंबर ऑफ रो प्रिंट कराने। तो मैं इंटीजर आई को वन से सेट करूंगा। आई जो है मेरा करंट रो, दैट मीन्स हम आई को रो मान के चल रहे हैं, तो मेरे को एन टाइम्स जो है रो प्रिंट कराना है। तो बेसिकली एक वाइल लूप लगाऊंगा, आई को एन से इक्वलेट कर दूंगा, जब तक ये कंडीशन फॉलो हो तो मेरे को ये लूप चले। इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, आई को आई प्लस वन से इंक्रीमेंट कर रहा हूँ। तो मेरे को ये वाला जो अभी मैंने वाइल लूप लिखा है इसमें क्या होगा, मेरे को एन टाइम्स जो है रो प्रिंट करके दे देगा। अब किसी भी एक पर्टिकुलर रो के लिए हम क्या चीज़ कर रहे हैं, दो चीज़ें हम प्रिंट करा रहे हैं। कुछ तो हमें स्पेस प्रिंट कराना है, आफ्टर डेट स्पेस के बाद जो है हम कुछ नंबर प्रिंट करा रहे हैं। तो सबसे पहले इसी वाइल लूप के अंदर हम स्पेस के लिए एक और वाइल लूप लगाएंगे। तो हम डिफाइन कर लेते हैं अपना integer space equal to one. Space जो है मेरा वन से इनिशलाइज हो गया और एक वाइल लूप यहाँ पे लगाऊंगा। इसके अंदर मेरा कुछ कंडीशन होगा और इसके अंदर जो है हम अपना स्पेस प्रिंट कराएंगे। तो basically S Y S O एल एन यूज नहीं करूँगा क्योंकि मुझे लाइन ब्रेक नहीं करना, और इसके अंदर आके मैं बेसिकली स्पेस प्रिंट कराना चाहता हूँ सिर्फ। तो कुछ इस तरीके से जो है हम स्पेस प्रिंट कराएंगे और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, स्पेस को स्पेस प्लस वन से इंक्रीमेंट कर दूंगा। तो मेरे को ये जो है स्पेस प्रिंट करके दे देगा। बस यहाँ पे रह गया मेरे को वाइल लूप के अंदर कंडीशन देना है। तो मैंने कंडीशन क्या निकाला था कि स्पेस हमें कितने टाइम प्रिंट कराना है, I think n minus I times हमने इसका आंसर निकाला था। तो space less than equal to n minus I, ये हमने दूसरे क्वेश्चन का आंसर निकाला था कि एक्चुअल में हमें स्पेस कितने टाइम प्रिंट कराना है। तो ये क्या करेगा, हमें एन माइनस वन टाइम्स जो है हमें प्रिंट करके दे देगा स्पेस। अगर किसी भी पर्टिकुलर रो के लिए आप बात कर रहे हो तो उसमें जितना हमें स्पेस रिक्वायर्ड होगा उतना स्पेस जो है ये वाइल लूप हमें प्रिंट करके दे देगा। स्पेस हमारा प्रिंट हो गया रो के लिए। अब इस, ए, हमें नंबर प्रिंट कराना है, तो नंबर के लिए हम जो है यहाँ पे जे को मान के चलते हैं कि जे जो है मेरा करंट कॉलम का काम करेगा, जो हमें नंबर pattern चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ कि जे मेरे को करंट कॉलम का काम करेगा। और एक और वाइल लूप लगाएंगे, इसके अंदर हमने कंडीशन क्या लगाया था, J less than equal to, that means ये आई टाइम जो है ये लूप चले। और इसके अंदर मैं एस वाई एस ओ, यहाँ पे भी मैं एल एन यूज नहीं करूँगा क्योंकि मुझे लाइन ब्रेक नहीं करना है। इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, अपने जे को प्रिंट कर रहा हूँ। तो ये मेरा जो है जे वाले, डेट मीन्स मेरा जो कॉलम प्रिंट कराना था उसके लिए ये कंडीशन हो गया। और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, जे को जे प्लस वन से इंक्रीमेंट कर दूंगा। जब मेरा फर्स्ट रो कंप्लीट हो जाए या कोई भी एक रो जैसे ही कंप्लीट हो, उसके बाद आपको एल एन यूज करना है, डेट मीन्स आपको नीचे आना है। तो यहाँ पे जब मैं लाइन नंबर 23 पे आऊँगा तो आई थिंक मेरा जो है फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया होगा। तो यहाँ पे मैं सेकेंड रो में आने के लिए मैं एल एन यूज करता हूँ, तो मुझे जो है ये क्या करेगा, जैसे ही एक रो कंप्लीट हुआ तो उसके नीचे के रो में हम जो है यहाँ पे आ जाएंगे। आई थिंक अब मेरा जो कोड है वो कंप्लीट हो चुका है। चलिए इसको जो है हम अलग-अलग इनपुट के लिए देखते हैं कि क्या मेरा आउटपुट जो रिक्वायर्ड आउटपुट ये दे रहा है कि नहीं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एन इक्वल टू फोर के लिए चेक कर लेते हैं। तो फोर के लिए यहाँ पे चेक करते हैं, तो फोर के लिए मेरा जो रिक्वायर्ड आउटपुट था आई थिंक यहाँ पे आप चेक कर पा रहे हो। हमने क्या करा, एन टाइम्स हमने रो प्रिंट करा, किसी भी पर्टिकुलर रो के लिए हमने उसमें कितने स्पेस प्रिंट कराने थे वो स्पेस प्रिंट करा लिया। उसके बाद जो हमारा रिक्वायर्ड आउटपुट था नंबर वाला, उसके लिए मैंने एक और वाइल लूप लगा के उसको मैंने बेसिकली प्रिंट करा लिया। तो ये एक बेसिक सा कोड था। आई थिंक आपका सारा कंसेप्ट अब क्लियर होगा। एक और एन इक्वल टू फाइव के लिए हम चेक कर लेते हैं कि ये रिक्वायर्ड आउटपुट दे रहा है कि नहीं। तो आई थिंक ये एन इक्वल टू फाइव के लिए भी जो है ओके आउटपुट दे रहा है। इसका जो भी कोड होगा, बाकी जो भी चीज़ होगा आपको एज ए पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रहा होगा, उसको जाके डाउनलोड कर सकते हैं और इनका यूज कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और pattern question के साथ।